हलो एवरीवान कैसे हैं आप सब मैं हूँ किशोर देजवानी आप लोगों का मत्हबटिक्स माइंट और स्वागत करता हूँ आपका आप ही के अपने मागनेट बेंज में जो प्रोवाइट करता हैं 100% कॉलिटी ओफ्री एजूकेशन के गाडन से लेकर क्लास 12 तक अगर आप लोग CBSC बोर्ट से तो आप लोगों खेंट के अंग्ली बेंज में जहां पर आपको मिल जाता है CBSC बोर्ट का पूरा कवरेज और आप हिंदी मीडियम से घबराणी की कोई भी बात नहीं है आप लोगों के लिए मिल जाता है क्लास एकलास 12 तक एक दम कॉलिटी वाइस और एजूकेशन वो भी हिंदी वीडियम में विट कवरेज यूपी बोड डेली बोड विहार बोड राजिस्थान बोड और आपका प्यारा प्यारा करेंगे most important question question number 11 से लेकर question number 20 तक तो यह रहा हमारा 11th question अब 11th question आपसे क्या चाह रहा है in the given figure मतब इसमें एक figure दिया हुआ है जिसमें AB is parallel to CD यह रहा AB और यह parallel है आपका CD के angle CDP आपके पास 35 degree है यह वाला जो angle CDP है यह आपके पास 35 degree है PD is produce downwards to meet AB हमने क्या कर आप PD को और produce किया है ना AB तक और वो कहां पर meet कर रहा है E पर ठीक है angle BEF आपके पास 75 degree है BEF आपके पास 75 degree है अगर DQ पारलेले EF के DQ कहां है यह रहा DQ यह parallel अगर आपके पास EF के तो आपको AED DEF और PDQ find करना है AED कहां पढ़ेगा AED यह पढ़ेगा ठीक है यह find करना है DEF DDEF यह find करना है आपको ठीक है यह भी हो जाएगा और PDQ PDQ और आपको यह find करना है अब यह तीन angles find कैसे होंगे यह बताओ सबसे पहले तो तो यहाँ पर सबसे पहले आपने क्या करा आपने सबसे पहले यहाँ पर given लिखा कि given आपके पास क्या क्या है आपके पास given है AB parallel to CD ठीक है और आपके पास कुछ-कुछ angles दिया हुए जैसे angle CDP दिया हुए आपको पास 35 degree और PD को produce किया यह सब वो सब भी लिख देना थोड़ा बहुत important रहता है given में BEF आपके पास 75 degree है आपको जो find करना है एक चीज और दिये अगर DQ parallel है EF के भी अगर DQ parallel है आपके पास EF के भी तो आपको यह सारे सब कुछ find करना है अब यहाँ पर थोड़ा दिमाग लगाना है अपने को समझना बहुत जाद है ध्यान से समझना मेरे को यहाँ पर क्या-क्या दिया हुआ अब से पहले मैं उस चीज की मदद दूँगा मेरे को क्या दिया हुए AB parallel to CD दिया है मतलब यह वाला AB और यह वाला CD क्या है पारलल है यह बात आप समझ रहे हूँ अगर यह पारलल है तो आपको यह बात तो पक्किए कि यह एक ट्रांस्वर्सल है हाँ यह ना हाँ सर और अ समझे बात को यह दोनों कौन से अंगल से यह दोनों आपके corresponding angles है तो आप यहाँ से simply क्या बोल सकते हो आप यहाँ से simply बोल सकते हो कि जो अंगल PCD या CDP है जो अंगल CDP है वो बराबर है अंगल AED के है ना अंगल AED के मतलब की कित्ता 35 डिग्री और reason क्या बोलोगे आप reason क् क्या बोलोगे सर रीजन बोलेंगे corresponding angles corresponding angles यह बात तो आपको अलगी समझ में आ रही होगी कि सर यह इसके पारलल है यह एक ट्रांसवर्सल है तो यह दोरो corresponding angles क्या हो जाएंगे बराबर हो जाएंगे मतलब सर यह आ जाएगा हमारे पास 35 डिग्री ठीक है अब यह 35 डिग्री है यह आपके पास कुछ ना कुछ होगा और यह आपको दिया हुआ 75 और आपके पास यह तो बात पक्किये कि A B एक straight line है सिंस A B is a straight line तो linear pair का concept या दे अरे सर भूल थोड़ी ना सकते हो उसको वो तो दिल में बैठा हुआ है अब अगर दिल में बैठा हुआ है तो उसको दिल से निकालो और यहाँ पर लगाओ सेड लगाते है यह पूरा A B एक line समझना यह पूरा A B एक line है जिसमें की सर A E D प्लस एंगल D E F प्लस एंगल F E B यह पूरा मिला की किता हो जाएगा 180 डिग्री कौन बोलता है कि शोर सर नई linear pair तो एंगल A E D प्लस एंगल D E F प्लस एंगल F E B बराबर 180 डिग्री और लीनियर पेर है ना लिखना क्या है लीनियर पेर का एक्जियम मजार है मजार है सर मजार है तो सेशन को लाइक करो यह 35 डिग्री यह लेट से की X है यह X बोल देता हूं मैं थोड़े दिर के लिए है ना X प्लस 75 क्या हो गया यह 35 प्लस X प्लस 75 डिग्री डिग्री लगा देना बराबर आपके पास कितना हो जाएगा 180 डिग्री तो आपके पास X की वैल्यू कितनी आ जाएगी सर देखो यह 5 से देदो तो आपके पास हो गया 80 110 110 मतलब यह आ जाएगा आपके पास 70 डिग्री तो यह आ गया आपके पास 70 डिग्री लो यहाँ पर मैंने लिख दिया इसको 70 डिग्री अब और क्या निकालना था आपको आपने ये भी निकाल डाला आपने ये भी निकाल डाला अब पी डी क्यू निकालना है यह X का मतलब समझ गए ना क्या है यह X का मतलब है आपके पास यह X का मतलब है अंगल डी एफ एंगल डी एफ अब P-D-Q फाइन करना है P-D-Q अब समाहिन आपको ये भी बहुत अज्ञे कि DQ eF के पारलल है ये DQ ये EF के पारलल है अगर ये दोनों पारलल फिर से फिर से फिर से फिर से अगर DQ EF के पारलल है तो ये ट्रांसवर्सल हो गही और अगर यह ट्रांसफरसल है तो आपको पता है कि यहाँ पर जित्ता एंगल होगा उत्ता ही अंगल यहाँ पर होगा reason sir corresponding angles बढ़िया बढ़िया corresponding angles यहाँ पर क्या हो जाएंगे बराबर हो जाएंगे तो उस हिसाब से यहाँ पर आपको सिर्फ इत्ता लिखना है कि अंगल PDQ बढ़िया बराबर हो जाएगा अंगल DEFK और वो हो जाएगा 70 डिगरी और reason कह लिखोगे reason same to same कि corresponding angles lines are parallel तो corresponding angles आपके बराबर ठीक है ना और इस से उपर भले चाहे आप एक line से लिख सकते हो कि since DQ is parallel to EF then this corresponding angles बराबर है आपके पस तो यह भी आपके पस किता आगया 70 डिगरी आगया तो अंगल PDQ भी आपके पास आगया अंगल PDQ भी आपके पास आगया 70 डिगरी बस ऐसे कोशन करना है मस्त तरीके से यह कोशन हो जाएंगे सारे कोशन आसान सारे कोशन आजाने लगतों की और बढ़ा बढ़ा कुछ में होना वाला लेकिन क्या बढ़ा होने वाला कुछ भी नहीं सब छोटा होने वाले एक पर फड़ाक से स्क्रीन चॉट लेने का दोस्त हो गया ले डाला स्क्रीन चॉट पक्का आगे बढ़ सकते गया बढ़ सकते सब अब बढ़ सकते तो बढ़े सर कुशन नमबर 12 वाग देखें कैस को मैंने बोला देखना ही पड़ेगा और कोई रास्ता ही नहीं अपने पास हमारे पास कोई रास्ता ही नहीं है कुशन नमबर 12 इंड़ गिवें फिगर ए बी इस पार्लेल टू सीडी इस फिगर में आपके पास's ए बी जो है वो सीडी के पार्लेल है ठीक है एंगल ये अपके पास 90 डिगरी एंगल ए आपके पास 90 डिगरी ठीक है A, E, C A, E, C आपके पास पूरा 40 डिग्री है आपको E, C, D फाइंड करना है E, C और D ये पूरा एंगल फाइंड करना है कैसे करोगे सर थोड़ा बहुत दिमाग लगा सकते हैं लेकिन इत्ता भी दिमाग नहीं कि पूरा लगा दे मैंने बोला रहे सुनो सुनो, सुनो, सुनो आपने क्या किया आपने CF ड्रॉ किया आपने CF ड्रॉ किया विजिस पार्लेल टू A सबसे पहले solution लिखो और solution में सबसे पहले given लिखो given में आपके पास क्या है कि AB पार्लेल है CT के समझना और angle A आपके पास है 90 degree और आपके पास एक चीज है angle AEC जो कि किता है 40 degree आपको EC डिफाइन करना है हो जाएगा आपने क्या किया आपने ड्रॉ किया यह जो imaginary lines आपको लिख रही है यह जो आधियादूरी lines दिख रही है तो draw CF which is parallel to A draw CF which is parallel to A अब बहुत जादे ध्यान से समझना एक बात आपको concept तो समझ में आ जाएगा इस बात की guarantee आप समझना कि भाया अगर यह दोनों line मैंने बोल दी पार्लेल तो आप यह बात तो जानते हो कि यह आपको एक ट्रांसफरसल है यह क्या हो गया यह ट्रांसफरसल हो गया तो यह जित्ता एंगल होगा उत्ता एंगल यह भी होगा मानते हो यह बात मानते हैं न सर क्यों नहीं मानेंगे तो यह वाला जित्ता एंगल होगा उत्ता एंगल यह होगा ठीक है और आपने क्या बोला कि sir यह 40 degree हो गया और यह 90 हो गया समझना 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 यह बात तो समझ में आ गई होगी आपको कि यह आपके पास 40 degree का समझ गये 40 degree का क्यों क्योंकि आपके पास यहाँ पर आपने क्या बोला alternate interior angles बराबर है lines parallel है, यह transversal है, तो alternate interior angle बराबर, यह 90 है, तो यह बात पक्किए है कि यह भी कितना होगा, 90 degree होगा, तो अब आपको fine क्या करना है, अब आपको fine करना है, E, C, D, E, C और D, यह पूरा fine करना है, यह पूरा fine करना है, आपको, कैसे करोगे, सर यह पूरा fine करने के लिए, हमें इतन हमारे पास इतना तो आ गया, हमारे पास at least इतना तो आ गया, तो मैं क्या लिख रहा हूँ यहाँ पर, कि मेरा ECF, या फिर ECG, जो मेरा angle ECG है, वो बराबर होगा angle AEC के, angle AEC के, वो कितना हो जाएगा, 40 degree, और reason क्या लिखोगे आप लोग, reason आपको लिखना पड़ेगा, कि lines are parallel, मतलब AE is parallel to CF, AE is parallel to CF, तो corresponding angles बराबर, क्या लिख दोगे, कि corresponding angles बराबर, अरे corresponding angles नहीं, lines parallel, तो alternate interior angles बराबर, alternate interior angles, ठीक है, इत्ता हो गया, अब मैंने दिमाग लगाया थोड़ा सा, मैंने ये सोचा, कि अगर ये चलो ठीक है माना मेरे पास 40 है, अब मैं क्या करूँ, मेरे को तो पूरा ECD find करना है, तो मुझे तो ये find करना है, अब ये वाला कैसे find करूँ, तो मैंने बोला, कि अगर मे ये अगर 90 है तो ये भी 90 हो गया, है ना, अगर ये 90 है तो ये 90 हो गया, और ये 90 है तो ये 90 है तो ये भी 90 हो गया, अब मैं बोल रहा हूं कि ये 90 और इसका sum, sum of two co-interiors angles is equal to, आपके पास किता, 180 degree, समझना है, बहुत जादा ध्यान से आप बात को समझना है, ये 90 है ये पक्क जैसे angle A आपके पास 90 है वैसे ही आप इसको भी बोल दोगे कि जो आपके पास angle A G C है वो बराबर है angle B G C के, angle A G C जो है वो बराबर है angle B G C के, किता 90 डिगर तो यह आपके पास कित्ता हो गया यह आपके पास 90 degree हो गया अब समयना ये वाला एंगल समयना ये वाला एंगल और ये वाला एंगल कसम 180 degree होगा reason consecutive interior angles तो angle BGC angle BGC plus angle GCB GCD GCD बराबर 180 degree reason क्या लिखोगे consecutive consecutive interior angles या co-interior angles ठीक है तो आपके पास BGC है क्या BGC है सर 90 degree और angle GCD है क्या GCD नहीं है बराबर आपके पास तो angle GCD आपके पास कित्ता आगया 90 degree होगा GCD कित्ता आगया दोस्त GCD आगया आपके पास 90 degree तो यह भी 90 होगा अब यह 90 और 40 कित्ता होगा total 130 तो angle ECD angle ECD आपको find करना था ECD यह पूरा तो ECD कैसे आएगा जब ECG में GCD add होगा जब angle ECG में GCD आएट होगा तो आप angle ECD को क्या बोलोगे आप बोलोगे सर 40 प्लस 90 130 130 degree जल्दी से एक प्यारा वाला मस्त screenshot लो और समझो question को की क्या है question को समझो की क्या है समझ गए आगया मजा आगया क्या आगे बढ़ सकते हैं चलो आगे बढ़ते हैं तो आगे जैसे हम लोग बढ़े आगे हमारे पास आगया एक नया question यहाँ पर question को तो आपको समझना पड़ेगा एक एक question बहुत जादा must और बढ़िया तरीके में है एक एक question को आपको समझना पड़ेगा पस और कुछ नहीं है in the given figure AB parallel to CD समझना AB parallel बोल रहा है CD के यहाँ पर देखो AB parallel है क्या CD के बिल्कुल है और GED अंगल GED GED यह पूरा GED यह पूरा 125 है और EF perpendicular है CD के EF perpendicular है आपके पास EF perpendicular है CD के ठीक है H निकालना है आपको AGE यह वाला angle find करना है हो जाएगा GEF find करना है GEF find करना है यह वाला angle find करना हो जाएगा FGE find करना है F, G, E find करना, यह वाला एंगल find करना, हो जाएगा, हो जाएगा, यह तीनों एंगल find हो जाएगे, कोई भी tension की बात नहीं है, सबसे पहले हम लोग इस वाले एंगल के पीछे पढ़ रहा है, solution, मैं सबसे पहले आप क्या लिखोगे, given, क्या-क्या है, कि सार, A, B, parallel CD के, और एंगल G, E, D, 125 डिग्री है, और EF perpendicular है, आपके पास CD के, ठीक है, तो आपको एंगल A, G, E find करना है, एंगल A, G, E, find करना है, और आपको एंगल G, E, F, find करना है, तो यह सारा find वाला में कुछ नहीं लिख रहा है, अब मैंने थोड़ा दिमाग लगा एदर आके, मैंने बोला कि मेरे पास A, B, कही ना कहीं CD के parallel है, क्या बोला मैंने, मैंने बोला भाया, मेरे जो A, B है, वो कहीं ना कहीं CD के parallel है, हां है, और G, E, E, Transversal है, तो यह वाला जित्ता एंगल होगा, उत्ता एंगल इस वाले एक पराबर होगा, यह दोनों parallel, यह expansal, तो यह वाला एंगल पराबर यह वाला एंगल, और यह वाला एंगल तो 125 है, इसका मतलब यह भी 125 है, समझ गए बात को भाईया यह दोनो actionable यह जीए एक ट्रांसफर्सल तो जित्ता यह वाला अंगल होगा उत्ता ये वाला अंगल होगा यह 125 ये तो ये भी 125 होगा समझ गए समझ गए सर तो बस इतनाके साई सेंपल कि अंगल A, G, E बराबर होगा एंगल G, E, D के और वो टोटल किता है आपके पास 125 डिग्री तो उस हिसाब से आपके पास एंगल A, G, E किता आ गया 125 डिग्री आ गया समझ गये पक्का आगे बढ़ सकते हैं तो यह 125 हो गया ठीक है अब A, G, E का काम खतम अब G, E, F पपको पकड़ो G, E, F यह राज G, E, F अच्छा सर, G, E, F निकालने का यह बहुत बढ़िया तरीका मेर को आया है तो मैंने बोला G, E, F प्लस F, E, D समझना, समझना, समझना G, E, F और F, E, D के टोटल सम किता है 125 डिग्री आपको एंगल G, E, D दिया हुआ है आपको एंगल G, E, D दिया हुआ है की निदिया हुआ है दिया हुआ है तो आपको एंगल G, E, D दिया हुआ है 125 डिग्री अब इसी एंगल G, E, D को मैं क्या लेख रहा हूँ G, E, F प्लस F, E, D G, E, F प्लस F, E, D सब्सक्राइब आपके पास he जी इएफ नहीं है वही तो find करना Good तो किता हो गया Morocco ऐफ आगया आपके पास 35 ग किता 35 degree समझ गया क्या अरे यहां से हो गया 100 और एक 25 तो 35 हो गया सर हो गया बढ़िया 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 जैसे ही हो गया तो आपके पास AGE आ गया आपके पास GEF आ गया समझ ना यहाफ इंगल FGE आप गया अच्छा समय ना सा यह G E F कहा है मैंने बढ़िया 35 कि लो सर कैसे न कैसे करके आप एक बात को समय ना अगर यह आपके पास 90 degrees है और यह आपके पास 90 degrees है तो यह बात पकी है तो यह भी 90 degrees होगा क्योंकि सर ये बाद तो उसने बोली है ना कि EF जो है EF जो है वो CD का परपेंडिकुलर है तो सर यहाँ पर ये दोनों लाइन पार्लेल ये ट्रांसवर्सल तो सर अल्टरनेट इंटीरर अंगल्स बराबर ये भी 90 डिग्री तो सर एक ट्रेंगल में सारे अंगल्स का समकिता हो सर यक्ती कौन बोलता है अंगल्सम प्रपेटी तो आपके पास ये अंगला सकता है समझ गये हाँ सिर समझ गये ट्रेंगल गंजेडर करके हाँ और दूसरा एक तरीका बाता आपके पास AB क्या है सल अबी एक लाइन है और ये जो GE है वो एक रहे है तो ये वाला एंगल से व कुछ भी लगा सकते हो वस ठीक है सब तो मैं ले रहा हूँ GFE को इंटर अंगल GFE अब इस GFE का खासियत सुनो GFE अंगल GFE प्लस अंगल FEG प्लस अंगल समझना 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 GFE मतलब यह वाला हो गया FEG मतलब यह वाला हो गया और EGF मतलब यह वाला हो गया EGF मतलब यह वाला हो गया और टोटल मिलाके 180 डिग्री हो गया ठीक है अब हमें EGF फाइंड करना है EGF ठीक है यह 90 यह 35 यह 90 यह 35 तो 90 प्लस 35 प्लस अंगल EGF बराबर 180 डिग्री यह टोटेल किता हो गया सरफिर से 125 तो एंगल EGF बराबर किता हो जाएगा 180 माइनस 125 डिगरी जो लगे वो कर सकते हो आप तो मैंने आपको दोनों मेथट बता दिया आप दोनों में से कुछ भी कर सकते हो तो यहां से पकड़ो 30 हो जाएगा 55 किता 55 डिगरी हो गया तो FGE आग वमच भी काती हो रही है निए न तो यह आगया आपके पास 55 डिगरी है जलदी से देख लो questions बढ़ी हैं questions बढ़ी हैं इस फिगर में AB पार्लेल टू है DE, हमें प्रूफ करने की एंगल ABC, ABC, प्लस एंगल BCD, BCD, ये पूरा, BCD ये पूरा, बढापर 180 प्लस एंगल CDE, CDE, अब क्या करूं, अब क्या करूं, ये कोशन तो मुझे ही नहीं आ रहा, अब कोशन ये कुवाला तो मुझे ही नहीं आ रहा मैं क्या करूं, सर थोड़ा बहुत दिमाग तो लगाना पड़ेगा आपको, मैंने बोला चलो, कोशिश कर लेता है, given, given में आपके पास AB पार्लेल टू क्या है, DE है, ठीक है, AB पार्लेल टू, ये वाला AB पार्लेल टू DE है, ठीक है, समझ गया है, तो अब मैं क्या बोल रहा मैंने बोला, draw, CF, which is पार्लेल टू AB, अब समझ ना, बहुत जादा ध्यान से समझ ना, बहुत जादा ध्यान से, AB जो है, वो DE के पार्लेल है, ठीक है, माना, और जो ये CF है, वो भी AB के पार्लेल है, तो कही ना कही CF DE के पार्लेल होगा, भाया, एक बात समझ ना, कि आपके पास, AB जो है, वो DE के पार्लेल है, AB जो है, वो DE के पार्लेल है, अच्छा, CF जो है, वो AB के पार्लेल है, मतलब कि ये दोनों लाइन्स, सेम लाइन के पार्लेल है, लाइन्स, विच आ पार्लेल टू दी सेम लाइन, लाइन्स, विच आ पार्लेल टू दी सेम लाइन, लाइन और d e आपस में भी पार्लेल होंगी, क्या बोल दोगे आप, then जो आपके पास d e है, वो c f के भी पार्लेल होगी, reason आपको लिखना पड़ेगा, lines which are parallel to the same line lines which are parallel to the same line और also parallel to each other और also parallel to each other ठीक है, इत्ती बात तो होगी, confirm अब क्या कर सकते हैं, तो अब मैंने बोले समझू ये वाली line इस वाली line के parallel, ये वाली line इस वाली line के parallel, तो ये एक transversal bc या cb एक transversal, तो sum of two consecutive interior angles बराबर किता, 180 degree ठीक है, ठीक है, ठीक है, तो उस हिसाब से आपको लिखना पड़ेगा since cf is parallel to, अब यहां से proof करना शुरू कर रहे है since cf is parallel to, आपके पास a b given वागेरा में सब कुछ लिख दिया आपने, given लिख दिया तो two proof, angle a b c plus angle b c d पराबर 180 degree plus angle c d e तो आपने गोला cf, cf जो है वो parallel a b के तो यह वाला angle और यह वाला angle का सम किता हो गया, 180 degree तो angle a b c, angle a b c plus angle b c f, b c f, बराबर 180 degree reason क्या लिख होगे, co-interior angles, co-interior angles हो गया, पहली equation, पहली equation, आज आओ आगे बढ़ता है अब एक बात समझना, यह वाली line, इस वाली line के भी parallel है तो यह एक transversal हो गई, तो यह वाला angle और यह वाला angle आपस में क्या हो गया, बराबर हो गया यह वाला angle और यह वाला angle आपस में बराबर reason, सर यह दोनों तो alternate interior angle है न, ठीक है तो फिर से वही लिखना कि c f is parallel to आपके पास d e और आपके पास angle f c d क्या बोल रहा हूं है, angle f c d बराबर हो जाएगा angle, किस के? c d f के, c d e के reason, alternate, interior angles, समझ गए क्या, अब 180 के साथ angle c d e आ रहा है, 180 के साथ c d e आ जाएगा, यह हो गई second equation, अब add first and second, क्या बोल रहा हूं है? मैं बोल रहा हूं, add equation first and second, यहाँ पर, add equation first and second, we get, अब हमें क्या मिलता है? सर, a, b, c, b, c, f, c, d को जोड़ो, a, b, c, b, c, f, c, d, और सर, 180 प्लस angle c d e, c d e, ठीक है? a, b, c, तो हमारे पास आ रहा है, यहाँ b, c, d, r, b, c, d, r, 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 बरापर 180 डिग्री प्लस एंगल CDE समझ गये क्या और लो हो गया प्रूफ हो गया प्रूफ समझ गये बात को की नहीं समझे समझ गये की नहीं समझे जल्दी बताओ अगर नहीं समझे तो एक तरीका थोड़ा सा वीडियो को पीछे ले जाओ और फिर से एक बार करके देखो आ जल्दी ले ले लिए स्क्रीन शॉट आगे बढ़ सकते हैं चलो आगे बढ़ते हैं तो आगे आप हमारे पास कौन सा कुशन आगे है समझो आजाओ मिलते हैं ना ये कुश्चिन से कुश्चिन नंबर 15 इन दा गिवन फिगर अंगल ABC आपके पास 80 डिगरी ABC ये पूरा 80 डिगरी है DEF DEF 45 डिगरी है ठीक है the arms DE और EF DE और EF off angle DEF off angle DEF cut BC at P और Q cut कर रहा है BC को P और Q पर बिल्कुल सही बोल रहा है तो respectively हमें प्रूफ करना है कि PD पारलल है बीए के जो PD है PD PD ये वाला PD ये बीए के पारलल है अब ये पता है कब पारलल होगा ये तब तक पारलल नहीं होगा जब तक मैं इसको 80 डिगरी प्रूफ नहीं करता हूँ क्योंकि अगर ये 80 डिगरी है तो ये भी 80 डिगरी होना चीए समझना अगर ये 80 डिगरी है तो अगर ये भी मैं 80 कैसे ना कैसे करके बोल दूँ तो मैं बोल दूँगा कि ये दोनों corresponding angles बराबर है ये 80 और ये 80 corresponding angles बराबर है तो lines आपकी parallel है तो हमारा motive क्या हुआ यहाँ पर हम स्वारी चीज़े दिये वो ये दिये कि ये 45 है ये आपके पास 35 है तो 45 और 35 अब आपको क्या find करना है अब आपको find करना है ये तो ये find हो जाएगा ये find हो जाएगा तो फिर ये find हो जाएगा लेकिन ये अगर 80 डिगरी आएगा तो ही हम बोल पाएंगे lines parallel है अधरवाइस नहीं बोल पाएंगे तो जब तक hope बना के रखनी है कि हो सकता है वो आजाए चलो आजाओ solution में क्या बोलोगे given और given में क्या बोलोगे कि आपके पास angle ABC बराबर है 80 डिगरी के और angle DEF बराबर है 45 डिगरी के ठीक है और बस इतना ही है हमें proof करना है टू प्रूफ कि जो PD है वो पार्लेल है BA के वो पार्लेल है BA के आज आप प्रूफ करते है तो अब मैंने क्या बोला एंट्राइंगल PEQ अब PEQ में समझो एंगल PEQ प्लस एंगल EQP बराबर एंगल QPE बराबर एंगल QPE इन तिनों का साथ एंगल PEQ प्लस एंगल EQP प्लस एंगल QPE बराबर किता 180 डिगरी कौन बोलता है के शोर सर नहीं एंगल सम प्रॉपर्टी एंगल सम प्रोपर्टी एक ट्रेंगल में बनने वाले सारे इंटेरा रंगल का सम्कित्ता 180 डिगरी PEQ आपके पास है क्या? बिल्कुल है 45 डिगरी EQP है क्या? बिल्कुल है 35 डिगरी QPE है क्या? QPE नहीं सरव ही निकाल लेता तो यह हो जाएगा आपके पास 45 डिग्री प्लस एक्यूपी आपके पास 35 डिग्री प्लस क्यूपी आपके पास नहीं है फाइन करना है ठीक है यह कित्ता हो गया आपके पास यह हो गया सार 80 कित्ता बोलोगे आप इसको 80 क्योंकि यह 50 हो गया और 80 हो ठीक है तो एंगल QPE बराबर 80 जाब माइनस होगा तो 100 तो QPE आपके पास आगया 100 यह 100 हो गया तो यह वाला कित्ता हो गया यह कित्ता हो गया यह कित्ता हो गया यह 80 हो गया कैसे हुआ वो संब्सक्राइब सिंस D.E. is line और P.Q. एक रहे है तो एंगल E.P.Q. प्लस एंगल QPE बराबर 180 डिगरी समझना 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 यहाँ पर लिख देना कि सिंस D.E. is a straight line D.E. एक straight line है और P.Q. यह PC. एक रहे है P.Q. बोल दो P.Q. एक रहे है तो यहाँ पर बनने वाले दो एड़सेंट अंगल का समझना 180 डिगरी मतब अंगल D.P.Q. प्लस अंगल QPE अंगल D.P.Q. प्लस अंगल QPE बराबर 180 डिगरी D.P.Q. आपके पास नहीं है अरे वह तो नहीं है न भीया वह तो फाइंड करना है 180 माना हमने ठीक है तो यहाँ पर reason क्या लिख दोगे आप reason लिख दोगे यहाँ पर linear pair reason क्या लिख दोगे आप linear pair यह अगर 180 डिगरी होता है तो क्यों होता है linear pair D.P.Q. आपके पास नहीं है और QPE आपके पास है 100 बराबर आपके पास 180 डिगरी तो अंगल D.P.Q. कित्ता आ गया D.P. कित्ता आ गया 80 डिगरी है ना D.P.Q. कित्ता आ गया आपके पास 80 डिगरी अब समझना angle A.P.P. बराबर angle D.P.Q. है या नहीं क्या बोल रहा हूं मैं मैं बोल रहा हूं यहाँ पर बोलता हूं कि जो angle आपके पास A.P.P. है वो बराबर है angle D.P.Q. क्यों क्या बोलोगे reason बोलोगे सार same angle equal angle 80 डिगरी अगर ये दोनो angles बराबर है अगर ये दोनों angles बराबर है तो lines आपकी parallel है और ये reason क्या लिखोगे corresponding angles बराबर है भई हना एक तरीके से यहाँ पर corresponding angles बराबर होगा है अगर ये वाले angle इस वाले angle के बराबर है तो A.P. is parallel to D.P. A.P. parallel होगे D.P. के reason क्या क्या क्रिस्पॉंडिंग angles बराबर होगे अगरस्पॉंडिंग angle same थे ना इसलिए corresponding angles यहाँ पर same होगा है ना इसलिए आपकी lines parallel होगे इसलिए आपकी और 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 यह हो गया question number 15 complete जल्दी से हो गया आगे की बात कर सकते हैं क्या चलो आगे की बात करते हैं तो यहाँ पर हमने आगे की बात करी और आगे हमारे पास आगया question number 16 क्या बोलता है Sir question number 16 का कहना है proof that opposite angles of a parallelogram are equal हमें एक parallelogram बनानी की जरूरत पड़ेगी एक parallelogram बनाओ अना ठीक है अब यहाँ पर हमें proof करना है जैसे अगर आपके पास यह एक a, b, c, d है तो आपको proof करना है कि angle a, angle c के बराबर है या तो फिर आप proof कर दो कि angle b, angle d के बराबर है आप कोई भी एक proof कर दो similarly बोलके हम बोल देंगे कि वहाँ पर दोनों बराबर है अब given क्या दिया हुआ है कि a, b, c, d एक parallelogram है अब parallelogram की खासियर तो आप जानते होगे कि parallel sides होती है उसमें opposite sides are parallel मतलब a, b is parallel to c, d और a, d is parallel to आपके पास b, c ठीक है तो यहाँ पर bracket में लिख दूँ क्या लिख दू a, b, parallel to c, d और a, d parallel to b, c a, d parallel to b, c आप यह बोल सकते हो अगर आपने यह बोल दिया तो अब आपको proof करना है to prove में आप क्या बोल सकते हो कि sir angle a को angle c के बराबर यह proof कर दो या तो फिर angle b को angle d के बराबर proof कर दो opposite angles parallelogram की equal मांग रहे न बतलब angle a यहाँ तो angle c के angle b यहाँ तो angle d के हम proof कर देते हैं अब हमें यहाँ पर क्या करना पड़ेगा हम यहाँ पर ऐसा क्या करें तो मैंने बोला सुनो सीधा proof पर आओ सीधा proof पर आओ और बात को बहुत ज़्यादा घहरा ही से सांदो आप यह बात जानते हो अगर a b और c d parallel है और a d एक transversal हो जाएगी समझना बहुत ज़्यादा ज्यान से लिखना since a b is parallel to c d और a d एक transversal और a d एक transversal है तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल का समझता 180 डिग्री कौनसा एंगल एंगल d a b एंगल d a b प्लस एंगल a d c बराबर 180 डिग्री और reason क्या बोलोगे आप reason बोलोगे sum of two co-interior angles reason में सिर्फ इत्ता लिख देना co-interior angles वो समझ जाएगा कि अच्छा co-interior angles के xm लगाया है यहाँ पर दोनों angles को sum उसने 180 डिग्री बताए बता देगा क्योंकि a b parallel है न भाईया d c के और a d a transversal है तो गलत क्या बताए हमने कुछ गलत बुला क्या नहीं हम rule के इसाप सी चल रहे हम तो rule के इसाप सी चल रहे ना तो आपने लपेट लिया इन दोनों angles को कौन-कौन से एक तो यह वाला एक तो यह वाला और एक यह वाला अब मेरा दिमाग यह चल रहा है कि आपके पास a d और b c पारलेल है यह वाला a d और यह वाला b c पारलेल है और c d एक ट्रांसफर से ले तो यह वाला एंगल और यह वाला एंगल का समकित्ता सर्वन 80 डिग्री रीजन कोईंटीरर अंगल से तो बस फिर से लगाँ फिर से कोईंटीरर अंगल का एक जम लगाँ तो अब आपके पास लेकिन क्या बोल रहा हूं मैं बोल रहा हूं a b parallel to c d नहीं इस बार a d parallel to b c है ना भाईया a d parallel to b c है ना a d parallel to b c है तो आप क्या बोलोगे कि यह वाला एंगल और यह वाला एंगल का समवन 80 डिग्री तो एंगल a d c प्लस एंगल कौन सा वाला प्लस एंगल a d c हो गया प्लस एंगल d c b बराबर 180 डिग्री reason फिर से वाई को इंटीरर एंगल से को इंटीरर एंगल्स ठीक है यह हो गई पहली equation और यह हो गई दूसरी equation दोनो equation में जो पूंजे नजर आ रही है दोनो के RHS बराबर है या फिर ऐसा समझो 180 की जगे पर में में पूरा लिख सकता हूं तो 180 की जगे पर में पूरा लिख दूँगा तो from equation first and second from equation first and second हमको जो मिला वो बता रहो we get sir 180 की जगे पर इत्ता पूरा लिख सकता हूं तो 180 की जगे पर इत्ता पूरा लिख दो तो यह पूरा पाट से में एंगल डी एबी प्लस एंगल एडी सी बरापर 180 की जगे पर इतना पूरा लिख दो एंगल एडी सी प्लस एंगल डी सी भी हो गया हो गया तो अब एडी सी से एडी सी कट गया एडी सी से एडी सी कट गया तो आपके पास क्या आ गया एंगल डी एबी बरापर एंगल डी सी भ अब देखो इधार देखो फिगर में देखना फिगर में देखना बहुत जाता ध्यान चे कौन-कौन साइग D.A.B D.A.B मतलब यह भाला ठीक है D.C.B ऐसे नही D.A.B मतलब यह भाला और D.C.B D.C.B मतलब यह भाला अपोजिट अंगल बराबर बता दिये ना यही तो बोलने तो वह एंगल A और अंगल C अरे बाबा यह एंगल A ही तो है और यह एंगल C ही तो है यह देखो ना D.A.B मतलब अंगल A D.C.B मतलब अंगल C तो यह दोनों आपसे में बराबर बता दिये Similarly हम उन दोनों अंगल को भी बराबर बता सकते है Similarly अंगल D.B यहाँ पर लिख देता हूँ यहाँ पर Similarly Angle B बराबर अंगल D Hence proved ठीक है? Proof कर दिया हमने इसको proof कर दिया समझ गए बात को बस तो opposite angle parallelogram के बराबर होते हैं हो गया आपके पास question number 16 आसान था क्या हम आगे बढ़ सकते हैं? चलो आगे बढ़ते हैं अब सर आगे हमारे पास क्या question है? यह वाला question है लग तो प्यारा रहा है बाकी फ्रिद देखते हैं Question number 17 In the given figure A, B is parallel to C, D इस figure में A, B parallel C, D के और angle E, A, B 105 है E, A, B यह पूरा 105 है ठीक है A, E, C, 25 है A, E, C, 25 है चलेगा E, C, D, X है E, C, D, X है E, C, D, X है हमें X के value find करने हैं हमें इसी X के value find करने हैं क्या करूँ क्या करूँ बता हूँ तो मैंने बोला कि मैंने E, D यह E, F एक RayDraw करी E, F मैंने क्या करा E, F मैंने एक RayDraw करी यहां से समझना मैंने E, F एक RayDraw करी जो की parallel है किसी भी एक line के आओ, लिखना शुरू करते है पहला समझा दूँगा अच्छे से, don't worry आपको given क्या क्या दिया हुआ है आपको given दिया हुआ है A, B parallel to C, D ठीक है angle E, A, B भी आपको दिया हुआ है 105 degree और आपको angle A, E, C भी दिया हुआ है कित्ता 25 degree ठीक है आपको E, C, D भोल रहा है वो X है तो angle E, C, D भी दिया हुआ है X तो आपको X के लिए फाइंड करना है वो बात की बात है प्रूव हमें करना है नहीं है तो मैंने यहाँ पर construction कर दिया construction में लिखा draw E, F draw R, A, E, F which is parallel to A, B भोल दो या C, D भोल दो किसी भी एक के पार्लेल तो draw E, F which is parallel to C, D मैंने क्या बोला? मैंने बोला E, F parallel है किसके? C, D के ठीक है अब यहाँ पर एक बात को समझना since अगर A, B, C, D के पार्लेल है अगर A, B, C, D के पार्लेल है और E, F भी C, D के पार्लेल है तो lines A, B और E, F lines which are parallel to the same line देखो न, lines which are parallel to the same line are also parallel to each other lines which are parallel to the same line are also parallel to each other तो यहाँ पर आपके पास A, B इस parallel to क्या हो जाएगा E, F हो जाएगा, reason क्या लिखोगे Lines which are parallel to the same line same line are also parallel to each other आसान बात बहुत जाद आसान अब अगर ऐसा हुआ A, B अगर E, F के parallel हुआ तो यहाँ पर आप क्या बोल सकते हो कि सर यह वाला एंगल और यह पूरा एंगल का सम बराबर 180 degree ठीक है यह तो आपने कर दिया अब यहाँ पर आपको मदद लेनी पड़ेगी A, B इस parallel to CD की हना यह भी हमने चलो मान आए यह हमने प्रूफ कर दिया तो अब एक-एक चीज की मदद लो एक-एक चीज की मदद कैसे A, B, E, F के parallel और A, B, CD के parallel तो मेरा यह जो यहाँ पर दिमाग चल रहा है वो पहले इसके लिए चल रहा है E, F और CD आपस में parallel है समझना बहुत ज़्यादा ध्यान से यहाँ पर मैं आपको बड़िया तरीके से बता भी देता हूँ यह वाला जो E, F आप बोल रहो ना यह CD के parallel है और अगर ऐसा है तो यहाँ पर बनने वाला को इंटीरर अंगल होगा क्योंकि CE एक ट्रांसवर्सल है E, F पार्लेल है CD के और CE एक ट्रांसवर्सल है तो यहाँ पर sum of two को इंटीरर अंगल्स मतलब अंगल X और यह वाला अंगल का sum 180 डिगरी होगा यह वाला अंगल और यह वाला अंगल का sum 180 डिगरी होगा क्यों क्योंकि लाइन्स पार्लेल है और रीजन क्या लिखोगे को इंटीरर अंगल्स तो आजाओ थोड़ा जल्दी करते है आजाओ आजाओ तो मैं लिख रहा हूँ मैं क्या लिख रहा हूँ कि CD पार्लेल टु इहां पर सबसे पहला CD पार्लेल टु मैं क्या बोल सकता हूं CD पार्लेल टु EF है और CE एक ट्रांसवरसन है और CE एक ट्रांसवरसल है तो यहां पर एंगल X डिगरी और एंगल c e f x degree plus angle c e f c e f बराबर कितना हो जाएगा 180 degree मतलब c e f मिल गया 180 minus x degree degree लगा देना तो c e f मिल गया c e f मिल गया कितना 180 minus x अब जो मेरा मन है वो क्या बोल रहा है वो सुनू वो यह बोल रहा है भाईट की a b joh है वो e f के पारलल है a b e f के पारलल है तो आपके पास यह वाला angle plus c वाला पूरा angle देखो इतनी लेंगे यह पूरा angle बराबर 180 degree हाँ या ना बिलकुल हाँ तो बस उसके लिए यहाँ पर काम करना शुरू कर दो कहं पर लिखोगे यहाँ पर लिखोगे तो यह पर लिख फिर से लिखना कि a b पारलल है यह सनी और a i e ऐ ट्रांसवरसल है और a e और a e एक ट्रांसवरसल है i hope आपको बड़िया तरीके से समझ में आ रहा हूँँ 보고 सारी चीजह ज्यादा मुश्किल नहीं है तो आपके पास ए ये ट्रांसवर्सल है तो आपके पास एंगल बी ए ए ए प्लस एंगल ए ए ए ए ए फ ये पूरा एंगल की बात हो रही है AEF 180 डिग्री रीजन सर्वाई को इंटीर अंगल्स को इंटीर अंगल्स BAE आपको दिया हुआ है 105 105 AEF कहा है 25 प्लस CEF 180 माइनस X 25 प्लस 180 माइनस X बराबर 180 डिग्री ये बात ता है कि नहीं है बिल्कुल ता है तो अब यहां पर आपके पास क्या हो जाएगा 180 से 180 कट जाएगा X आजाएगा आपके पास कित्ता 5 अगर आप इसको दे दोगे तो यह हो गया 110 130 डिग्री एक बार जल्दी से मस्त प्यारा वाला स्क्रीन शॉट लो क्योंकि आपका ये X आ गया है X कित्ता आपके पास 130 डिग्री समझ गाए क्या जल्दी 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 स्क्रीन शॉट लो ले लिए स्क्रीन शॉट आजा आगे बढ़ते हैं तो जैसे ही अब हम आगे बढ़े आगे हमारे पास क्वेशन आ गया question कौन सा आ गया ये वाला ये वाला question आ गया दो plane mirror M और N are placed parallel to each other as shown in the figure figure ही नहीं तो figure मैं बना देता हूँ कोई दिखकर नहीं है M और N M और N दो parallel mirror है ठीक है ठीक है एक ray A B is incident on the first mirror ये A B एक ray है ये incident हो रही है पहले mirror पे और reflect twice and emerges into the direction CD ठीक है यहाँ पर जा रही है और फिर ये यहाँ पर जा रही है तो ये होगे आपके पास CD प्रूफ करना है की A B parallel है CD के है हमें प्रूफ करना है की ये जो A B है ये जो आपके पास A B है ये parallel है आपके पास CD के है तो I hope आप लोगों ने concept समझा होगा एक concept आप लोग जानते होगे कि आपके पास अगर M और N दो mirror है जो की parallel है ठीक है जो की parallel ही होगे पक्की बात है अब यहाँ पर आपके पास एक होगया normal let's say यह होगया BE और यह भी एक normal होगा जो की होगया CF अब यहाँ पर आपके पास angle of incidence और यहाँ पर आपके पास angle of reflection तो reflection और यहाँ पर आपके पास angle of incidence बराबर हो जाएगा angle of reflection के तो यहाँ पर आपके पास laws of reflection के साबसे angle I बराबर angle R और angle I बराबर angle R होता है अब मुझे कुछ नहीं पता मुझे सिर्फ इत्ता पता है कि मुझे AB को CD के पारलल करना है और ये काम आपका है क्योंकि ये NCIT का question है तो ये वाला जाता है KTQ में किशोर तेजवानी question ये वाला जाता है KTQ में बात खत्म ये अब आपको प्रूफ करना है कैसे न कैसे करके अब screenshot ले लो आप क्योंकि ये homework है ये तो जाएगा भाईया homework में आया समझ में बात पक्का homework है कर लोगे कर लेंगे अब ज़रा इससे ने पढ़त है question number 19 इंदा given figure AB is parallel to CD इस figure में AB और CD आपस में parallel है और angle BAE आपके पास 50 degree है BAE आपके पास 50 degree है AEC आपके पास X है AEC आपके पास X है हमसे यही मांगेगा वो पक्का ECD 100 है ECD आपके पास 100 है ठीक है आपको X के value find करना है मैंने बोला था हमें X के value find करना है क्या करें देखो सर्ण जो दिमाग लग रहा है वो तो यह बोल रहा है कि आपके पास CA जो CD है वो AB के parallel है तो कही ना कहीं से कुछ ना कुछ करके अब हम क्या ही कर सकते है सर जादा से जादा हम क्या कर सकते है कि जादा से जादा हम क्या ही कर सकते है इसको join कर सकते है या इसको join कर सकते है क्या करूं मेरा मन बोल रहा है कि भाईया इसको यहाँ पर जॉइन कर दो तो आप अब एक बार थोड़ा से दिमाग लगाओ कि हम लोग क्या कर सकते हैं क्योंकि जैसे ही आप लोगों ने यह पता लगा लिया कि हम लोग क्या कर सकते हैं तो वो चीज हम कर देंगे याँ पर, बता भई, क्या करें? सर दीमाग तो ये बोल रहा है कि कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा, क्या करें, क्या करें, क्या करें, क्या करें, इसको जोइन कर दूं ऐसे? नहीं, इसको जॉइन नहीं कर सकता इसको जॉइन नहीं कर सकता हां, मैं एक काम ये कर सकता हूं कि यहां से मैं एक रे खीछता हूं है ना, let's say PQ जो की पारलेले C D बोल दो या A B बोल दो तो अब यहां पर काम हो जाएगा मेरा खो जाएगा given क्या है? given है A, B is parallel to C, D और क्या है और angle B, A, E बराबर 50 degree और angle A, E, C बराबर X degree angle E, C, D बराबर किता 100 degree आपको XKLU find करना है तो 2 prove नहीं है यह, यह find है तो आपने construction कर दिया है यहापने और construction में मैंने क्या किया draw PQ which is parallel to CD draw PQ draw PQ which is parallel to CD अब समझना बहुत जाद ध्यान से अगर मैंने PQ को CD के parallel draw किया तो यहाँ पर अब मैं करने जा रहा हूं proof एक काम आप जो आपको जो मैं बताऊंगा वो समझना कि as PQ is parallel to CD अगर यह वाला PQ यह वाले CD के parallel हुआ तो इस वाले angle और इस वाले angle का सम कित्था sir 180 degree ठीक है तो angle EQC प्लस एंगल ECD बराबर 180 degree EQC EQC वाँ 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 EQC कोई angle लिनी है QEC हो जाता है कभी गभी EQEC तो angle QEC प्लस angle ECD के ता? 100 बराबर 180 degree तो angle QEC आपके पास 80 degree आगया की नहीं आगया? आगया? आगया तो यह आगया आपके पास 80 degree ठीक है? यह 80 हो गया अब समझना X की value निकालनी है और X यहाँ पर है तो अभी भी X आने नहीं बाला फिर आपने बोला कि sir यह वाली line और यह वाली line यह वाली line और यह वाली line आपके पास में पार्लेल तो को interior angles लग गया अब मैं बोल रहा हूँ कि यह वाली जो line है वो इस वाली line के parallel है PQ is parallel to AB sir PQ is parallel to AB हुआ कैसे? आपके पास क्या है समझना? आपके पास AB parallel to CD है और PQ parallel to CD है as AB is parallel to CD और PQ is parallel to CD then मैं क्या बोल सकता हूँ? मैं बोल सकता हूँ कि जो CD है CD देखो न AB और PQ दो lines है which are parallel to the same line AB और CD दो lines है which are parallel to the same line CD then they are also parallel to each other मतलब AB CD के parallel PQ CD के parallel तो AB और PQ आपस में parallel AB is parallel to PQ reason के लिखोगे reason के लिखोगे किसार lines which are parallel to the same lines to the same line are also parallel to each other और अगर ऐसा हुआ AB parallel हुआ अगर P Q के ये वाला AB समझना ये वाला AB अगर ये वाले PQ के parallel हुआ तो आप बोलोगे कि ये एक transversal हो गया तो यहाँ पर ये वाला angle और ये वाला angle का समकित्ता होगा 180 degree तो एक्स प्लस 80 प्लस 50 हाना तो अभी यहाँ पर क्या बोल दोगे आप कि यहाँ पर बोल दोगे AB parallel to P Q AB parallel to P Q और EA एक transversal तो क्या हो जाएगा कि सर एक्स प्लस 80 प्लस 50 बराबर 180 degree reason को इंटेरर अंगल्स हो गया? हो गया तो यह था एक्स अब एक्स आपको find करना है 180 माइनस 80 तो 100 और आपके पास यह बच्चे का simple simple 50 50 आ जाएगा यह यह आपके पास कित्ता आजाएगा यह आपके पास आजाएगा 50 50 degree यह था second last question जो की हो गया second last question था हो गया जल्दी एक बार प्यारा वाला मस्त screenshot लो आगे बढ़े चलो आगे बढ़ते हैं अब आगे अगर हम लोग बढ़े तो आगे हमारे पास किया आगया आगे हमारे पास आगया यह वाला question आजाओ समझते हैं question number 20 in the given figure a b is parallel to c d a b जो है वो c d के parallel है a b o आपके पास 40 degree है a b o यह वाला एंगल 40 degree है और c d o c d o यह वाला एंगल 35 degree है find the value of the reflex of b o d आपको b o d का reflex निकालना है मतलब यह वाले अंगल का reflex निकालना है जो कि यह है enhance find the value of x ठीक है ठीक है ठीक है आपको reflex अगर b o d का निकालना है तो reflex b o d का यह x ही degree है मतलब ultimately आपको x ही निकालना है अब आप क्या सोच रहे हो कि आप उसको कैसे निकालोगे आप पहले BOD find करोगे नहीं आप BOD find ही नहीं कर पाओगे आप BOD find ही नहीं कर पाओगे आपको यहाँ पर एक construction करना पड़ेगा और करना पड़ेगा कि draw PQ draw PQ which is parallel to यहाँ तो AB यहाँ तो CD कुछ भी कुछ भी कुछ भी सबसे पहले गिवन लिख देते है लिखना कि AB is parallel to CD ठीक है angle ABO 40 degree ठीक है angle CDO 35 degree ठीक है और आपको निकालना है reflex of BOD और find करना X के लिए एक ही बात है तो आपने क्या किया आपने किया draw PQ which is parallel to CD ठीक है अब यहाँ पर PQ आपने draw कर दिया which is parallel to CD तो आपके पास क्या बोल रहा है कि देखो AB CD के parallel है PQ CD के parallel है तो AB कहीं न कहीं PQ के parallel होगा चल वो बात यह बात है अब हम पहले इससे काम कर लेते होई PQ अगर CD के parallel है तो आप जानते होगी यह वाला जो angle होगा let's see यह O point और O ही है यह तो यह वाला जो angle होगा और यह वाला जो angle होगा यह दोनों को interior angles का sum है हाना यहाँ पर कित्ता हो जाएगा आपके पास 180 degree तो angle POD प्लस angle ODC बराबर 180 degree और reason क्या निखो गया आपने बोला angle POD प्लस angle ODC बराबर 180 degree reason क्या को interior angles ठीक है POD है कित्ता नहीं है POD हमारे लिए अभी नहीं है और ODC कित्ता है सर 35 degree बराबर 180 degree POD कित्ता आ गया सर POD हमारे पास आ गया जैसी 35 minus होगा मतलब की 145 degree 145 degree आजब अब ज़रा आगे की बात करता है सर CD PQ के parallel था या PQ CD के parallel था आप ही ने draw किया अब मैं क्या बोल रहा हूँ कि जो PQ है न वो AB के भी parallel है पता है आपको अच्छा कैसे वो ऐसे कि since AB is parallel to CD हाँ ना और A construction हमने किया जिसमें हमने लिखा PQ is parallel to CD जिसमें हमने लिखा PQ is parallel to CD तो मैंने बोला then AB एक line है जो की CD line के parallel PQ एक line है जो की CD line के parallel तो lines which are parallel to the same line AB और PQ lines which are parallel to the same line CD are also parallel to each other तो यहां से आपके पास क्या हो जाएगा AB is parallel to PQ और reason क्या लिखोगे reason लिखोगे lines which are parallel to the same lines lines which are parallel to the same line are also parallel to each other are also parallel to each other समझ गए क्या बात को जल्ली बता समझ गए क्या AB जो है वो PQ के parallel तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल का सम्गिता 180 डिगरी तो एंगल 40 हाना क्या लिखोगे एंगल AB O एंगल AB O प्लस एंगल B O P बराबर वाने 80 डिगरी हाँ या ना हाँ सर AB O कित्ता है 40 और B O P कित्ता है सर B O P है नहीं B O P फाइंड करना पड़ेगा बराबर वाने 80 डिगरी तो एंगल B O P कित्ता आ गया सर 140 समझ गए क्या जल्दी अब आगे क्या कर सकतो वो समझो ठीक है हो गया था P O D आ गया P O D P O D यह वाला P O D आ गया और B O P आ गया B O P यह वाला आ गया तो यह वाला एंगल और यह वाला एंगल आ गया है आपका दोनों को आड कर दो X डिगरी आ जाएगा दोनों को आड कर दो तो आपके पास x degree आ जाएगा न, x degree कब आएगा, जब आप POD और BOP को आड़ करोगे, POD को और BOP को आड़ करोगे, तो x degree तो हो गया, 145 और 140, मतलब 285, x degree कितना हो गया, 285 degree, ठीक है, और यही है reflex BOD का, एक बात और, confusion नहीं होना चाहिए, आपके पास उसने बोला थे, reflex निकालो BOD का, मतलब वो BOD से मतलब नहीं रख रहा, वो reflex of BOD से मतलब रख रहा है, तो कुछ लोग तो होते हैं, कि वो reflex of BOD कैसे निकालेंगे पता है? वो कर देंगे पूरे 360 मेंसे angle BOD को माइनस, पर मेरा तो मुद्धा यह था कि मैं BOD तो नहीं निकाल पा रहा था, मैं यहां से BOD ही नहीं निकाल पाऊंगा, तो मैं reflex कैसे निकालूंगा, यह बात भी सही है, सही है, तो अब आपके पास यह चीज आ गई की नहीं आ गई, आ गई सर, तो आपके पास एक चीज और बोलता हूँ, मैं आपके पास BOD भी आ सकता आसानी से, A, B, अगर P, Q, P, Q के पारलेल है, तो वो, Q के भी पारलेल होगा, तो यह 40, तो यह 40, और यह 35, तो यह 35, है ना, तो आप दोनों को आड़ करते और फिर 360 में से वाइनस करते तो भी X आ जाता है, तो X आपके पास आ गया, X ही यह reflex BOD का, reflex of angle BOD, 20, आसाने, आसाने, अब आसाने तो हो गया ही 20, ठीक है, चलो, एक बार जल्दी से प्यारा वाला बस्त, स्क्रीन चॉट लो, खतम हो गया, और कुछ नहीं, खतम, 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 ज्यादा कुछ था ही नहीं, हो गया, देखा, खतम, तो वस यही काम है, magnet bands का, कि ऐसे ही आपको quality wise और free education प्रोवाइट करते रहेंगे, kindergarten से लेकर class 12 तक, अगर आप लोग CBSC BOD, MP BOD से हैं तो, और MP BOD से हैं तो, फिर क्या दिक्कत भाई, हमारे हाँ दो तरीके के courses हैं, जो कि English और Hindi medium में available हैं, अगर आप लोग CBSC BOD से हैं, तो आप लोगों के लिए तो magnet bands का English medium channel है, जिसमें मैंने आपको बता ही दिया है, कि आपको पढ़ा जाते है kindergarten से लेकर class 12 तक, यह हमारा कौन सा भया, YouTube channel का page है, जिसको आपने अभी तक subscribe नहीं किया, आप हमारा app download कर सकते हो, grab e-notes subscription में जाएंगे, तो यहां से आप हमारे e-notes available कर सकते हैं, आप हमारी website visit कर सकते हैं, यह वीडियो पसंद आएगा तो like, share और subscribe कर दीजेगा, follow कर लिजेगा Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp पे, e-notes या e-books अगर available करने तो link description box में given है, साथी साथ अगर आप लोग हिंदी मीडियम से हैं, तो Magnet Bains हिंदी मीडियम नाम का भी एक हमारा चैनल जिसमें पढ़ाया जाता है, Class 6 से लेकर Class 12 तक एकदम quality wise और free education वो भी हिंदी मीडियम है, with coverage Delhi board, PR board, UP board, MP board, Rajasthan board, हमारे कुछ और भी courses हैं, जिसका नाम है वेदिक माच्स crush course और spoken English शो आज के session में सरफ इता ही, मिलते हैं एक session में तब तक लिए bye bye अपना ध्यान रखें और हमेशा की तरह एकी चीज़ बोलूँगा दोस्त कि पढ़ाई करते रहें वो बहुत जादा ज़रूरी है, bye bye